हेलो एवरीवन, आज मैं आपके संग शेयर करने वाली हूँ सूरत की फेमस चीज़ मसाला roasted papad की रेसिपी। जब भी हो घर में छोटा मोटा फंक्शन या अचानक से आ जाए गेस्ट, तो पाँच मिनट में आप बहुत सारे papad बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके लिए यहाँ पे हमने papad लिए हैं। papad आप छोटे बड़े जैसे भी आपके पास हो वैसे आप ले सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास बड़े साइज़ के papad हैं, बिग साइज़, तो मैंने वही papad लिए हैं और कम से कम सात से आठ papad एक बार में लिए हैं। अब इसकी हमने थोड़ी सी करके रखी है प्रिपरेशन। इसके लिए यहाँ अच्छे से चॉप करके रख लिया है और दो प्याज को चॉप करके रख लिया है और यहाँ पे दो टमाटर को भी अच्छे से चॉप करके रख लिया है।
यहाँ पे मैंने दो खीरे को।
अगर आप इसमें प्याज नहीं खाते तो बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। ये है महीन वाली भुजिया, इसको लाइनन भुजिया भी बोलते हैं और खमन भुजिया भी बोलते हैं। और यहाँ हम इसको बनाने वाले हैं टोस्टर में। तो इसके लिए हम यहाँ पे इसको बनाएंगे टोस्टर में। तो टोस्टर को हमने इसको चालू कर दिया है जब तक वो गर्म होता है। तो यहाँ हमने टोस्टर में इसको अच्छे से, हमारा टोस्टर गर्म हो चुका है। अब अपना papad रखेंगे, उसके ऊपर हल्का हल्का सा हम बटर लगाएंगे। अगर आप बटर नहीं लगाना चाहते, बिल्कुल ही रोस्ट ऐसे ही सिंपल करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, लेकिन हल्का सा बटर लगाने से और भी ज़्यादा वो क्रंची हो जाएगा, ऊपर से हल्की सी एक शाइन आ जाएगी उसमें। आप इस तरीके से papad बना के ना दस दिन तक भी रखोगे रोस्ट करके एयर टाइट डिब्बे में तो भी ये एकदम भी नहीं सीलेंगे, बहुत अच्छे से रोस्ट हो जाते हैं। और आप देख सकते हैं इसके ऊपर कितना प्यारा सा एक डिज़ाइन आ जाता है। जब भी आप खाने में, डिनर में मेहमान घर पे आए तो इसी तरह आप roasted papad भी लगाएंगे तो वो भी पूछेंगे ये कहाँ से लिया आपने papad, इतना अच्छा डिज़ाइन हमने पहली बार देखा है। तो इसी तरह की से आप भी रोस्ट करके papad का एंजॉय और मज़ा ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस पर क्या कितना प्यारा सा और कितना अच्छा सा एक डिज़ाइन बन गया है। तो यहाँ पे मैं अपने सारे papad इसी तरह से अच्छे से रोस्ट कर लूँगी और हल्का सा बटर लगाएंगे वन साइड में। तो यहाँ पे देखिए मेरे papad कितने अच्छे से, देखिए यहाँ बटर लगाए ना, वहाँ पर हल्की सी शाइन आ जाती है। और डिज़ाइन देख सकते हैं आप कितना प्यारा डिज़ाइन है। सच में इतने ज़्यादा क्रंची बनते हैं ना इस तरीके से जब हम papad बनाते हैं, बहुत ही ज़्यादा। तो यहाँ मैंने देखिए अपने सारे papad बना के रेडी कर लिए हैं। तो इसी तरह आप भी जब भी घर में छोटा मोटा फंक्शन हो तो इसी तरह papad बना के रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ मेरे सारे papad बन के रेडी हो सके हैं। आप देख सकते हैं, डिज़ाइन देखिए, कलर देखिए, ना तो कहीं से जलते हैं, एक जैसे सब तरफ से सिक कर आते हैं जब हम इस तरीके से टोस्टर में अपने papad को सेकते हैं। तो आप देख सकते हैं सारे papad हमारे बन के रेडी हो सके हैं। तो papad सेकने में ज़्यादा से ज़्यादा इसमें दो से तीन मिनट लगे हैं बस, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता और फटाफट से हमारे इतने सारे roasted papad बन के रेडी हो जाते हैं। तो यहाँ लेंगे हम अपना एक papad और उसके ऊपर डालेंगे अपनी वेजिटेबल, यानी खीरा, टमाटर, प्याज, जो हमने सारी चीज़ें चॉप करके रखी थी वो सारी चीज़ें इसके ऊपर डाल देंगे। तो यहाँ हम आज दो तरह से papad बनाने वाले हैं, तो प्लीज़ रेसिपी को पूरा देखिएगा। तो यहाँ हमने सारे चीज़ वेजिटेबल डाल दिए हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। अब ये खमन भुजिया, जो खमन भुजिया, लाइलन भुजिया जो भी बोलते हैं, वो इसके ऊपर डाल देंगे अच्छे से और इसके ऊपर कर देंगे फिर चीज़ को स्प्रेड। तो बस ये है क्योंकि चीज़ मसाला roasted papad. तो ये हमारा सूरत का बहुत ज़्यादा फेमस चीज़ मसाला roasted papad बनके रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे हमारा एक तरह का papad बनके रेडी हो चुका है। तो ये नॉर्मल तीखा है। अब हम बना रहे हैं एकदम स्पाइसी वाला papad. तो इसके लिए यहाँ पे लेंगे हम ग्रीन चटनी। तो ग्रीन चटनी को आपको पूरे में नहीं डालना, ड्रॉप ड्रॉप करके डालेंगे, क्योंकि हम ज़्यादा फैला देंगे तो papad हमारा बहुत जल्दी सील जाएगा। तो हमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना, थोड़ी थोड़ी ड्रॉप को बीच बीच में डालना है। अब सारी सब्जियाँ फिर से डाल देंगे, मसाले डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे और फिर से चटनी को ड्रॉप ड्रॉप में करके थोड़ा थोड़ा सा ऊपर से भी डाल देंगे। फिर से इसमें खमन भुजिया डालेंगे और सबकी फेवरेट चीज़ भी इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। भाई आप लोगों को चीज़ पसंद है कि नहीं पसंद, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस papad के ऊपर चीज़ बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर अब तक आपने नहीं ट्राई किया है मसाला cheese papad तो एक बार बना के ज़रूर ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और धनिए से इसको गार्निश कर देंगे। तो देखिए लग रहा है ना कितना लाजवाब, बिल्कुल restaurant style papad बन के घर पे रेडी हो चुका। जब भी घर में गेस्ट आए ना तो इसी तरह papad बना के उनको सर्व कीजिएगा। बिलीव मी दोस्तों, आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। इसका एक तो डिज़ाइन इतना सुंदर है, ऊपर से masala papad खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी, लुकिंग वाइज एंड देखने में भी टेस्ट, देखने में भी अच्छा और खाने में भी अच्छा। तो कैसी लगी आज की recipe, प्लीज़ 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 बताइएगा ज़रूर। रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। फिर मिलूंगी, ओके बाय बाय।